तो गाईस अगर आपका भी प्ले स्टोर जो है डिलीट हो गया है तो इस वीडियो में हम जानेंगे किस तरह से आप जो है डिलीट हुए प्ले स्टोर को बापस किस तरह से ला सकते हैं तो कि इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले ना मैं आपके एक doubt clear कर दूँ Playstore कभी भी delete नहीं होता है Playstore अ़ोरिक एप analyse अप्लिकरीसन होता है जो आपके phone में System app के वी साथ ही आता है और वो ऐसे delete नहीं होता है, ausse delete नहीं कर सकतें भाई अब आप सोच रहे होंगे भाई मेरे फॉन में तो कहीं दिखी नहीं रहा इसका मतलब तो यही हुआ ना डिलीट हो गया तो इसका मतलब यह बिलकुल नहीं है कि अगर आपके फॉन में प्ले स्टोर नहीं दिख रहा है तो वो डिलीट हो गया है वो हो सकता ही कि आपने disable कर दिया हो या by mistake किसी ने कर दिया हो disable तो उसे आप किस तरह से ला सकते हैं तो चलिए जान लेते हैं तो simple इसके लिए आपको setting में जाना है तो guys मेरा play store यहाँ पे था और मुझे लग रहा है कि भाई delete हो गया पर ऐसा नहीं है delete नहीं है जब मुझे पता चला तो इस बज़े से मैं इस वीडियो को बना रहूँ तो इसके लिए आपको simple आपको अपने mobile की settings में जाना है और setting में जाने के बाद यहाँ पे आपको एक option देखने को मिलेगा apps आपको apps पे क्लिक करना है उसको बाद apps management पे क्लिक करना है यहाँ पे आपको search कर लेना है play store play store देख सकते हैं यहाँ और अगर मैं अगर कोई भी application देखता हूँ तो उसके नीचे disable का कहीं भी option देखने को नहीं मिला अगर मैं यहाँ पे play store search कर रहा हूँ देख सकते हैं उपर वाला नहीं है Play Store Disable है तो आपको इस पर एम बार tap करना है और आपको अन्यवल पर क्लिक कर देना है जिसी आप इन्यवल पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो प्ले स्टूर है वो वापस आजाएगा और यह चीज आप अपने दिमाग落ए पहले होता करता था कि आप प्ले स्टूर डिलीट हो कर सकते हैं guys देख सकते हैं play store आज चुका है तो चलिए से मैं set कर लेता हूँ अपने main जगापे जहां पर यह पहले set था तो यह हो गया हमारा play store set तो guys कुछ इस तरह से जो आप play store को बापस लगा ला सकते हैं और guys play store कभी भी delete नहीं होते अपने phone से और नहीं आप इसे delete कर सकते हैं ये सिर्फ छुप जाता है या फिर आप disable कर देते हैं जिस वज़े से आपको यहां पर नहीं दिखता है और आपको लगता है कि आपका जो place tour है वो delete हो गया पर ऐसा बिलकुल भी नहीं होता है